Hello friends, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए, मज़े में हो गए और पॉजिटिव फील कर रहे होगे। आपको हमेशा ही पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपकी लाइफ में 100 गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज के इस रीडिंग में हम देखेंगे आपकी और आपके पार्टनर की इस वक्त की फीलिंग्स एक दूसरे के लिए, क्या कुछ सोच रहे हो, क्या कुछ फील कर रहे हो। एकदम हैप्पी रहे, पॉजिटिव रहे, थीटा पे ध्यान ना दे, जेंडर स्पेसिफिक नहीं होता है और कलेक्टिव की एनर्जीज होती है, तो हर एक बात आपके साथ रेजोनेट नहीं कर सकती। जो रेजोनेट होता उसे रखिए, जो नहीं होता उसे इग्नोर कर दीजिए। अगर आप बहुत सालों से, महीनों से इंतज़ार कर रहे हो आपके पार्टनर के एक्शन का और एक्शन नहीं आ रहा है, तो डेफिनेटली इस वक्त आपको पर्सनल रीडिंग की ज़रूरत है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। और यस, देखते हैं, एकदम हैप्पी रहे, या आपकी फीलिंग्स है और ये आपके पार्टनर की इस वक्त की करंट फीलिंग्स एक दूसरे की, ठीक है। इनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है आपके लिए? ट्रू मैसेज दे यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स के लिए इनके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है, नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है इनका। ओके, आपका फ्यूचर क्या है इनके साथ, फ्यूचर क्या है? ट्रू मैसेज दे यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स का फ्यूचर क्या है इनके साथ, क्या इनके इस रिश्ते का कुछ फ्यूचर है? ट्रू मैसेज दे, इनका फ्यूचर क्या है एक दूसरे के साथ। ट्रू मैसेज दे, इनका फ्यूचर क्या है एक दूसरे के साथ, आपका फ्यूचर है। ओके, एंजल गाइडेंस क्या है आपके लिए? ट्रू मैसेज दे यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स के लिए इस वक्त एंजल गाइडेंस क्या है? तो ये एंजल गाइडेंस है, बॉटम में है यहाँ पे क्वीन ऑफ वैंड्स। तो यस, इस वक्त दोनों ही एक दूसरे को बहुत ज़्यादा इग्नोर कर रहे हो, दोनों ही, मतलब एक दूसरे से, एक दूसरे की इतनी ज़रूरत है, एक दूसरे के लिए मर रहे हो, तड़प रहे हो, लेकिन फिर भी दिखाना नहीं है। मतलब इस तरह से है कि मैं मेरी ज़िंदगी में एकदम हैप्पी हूँ, तेरे बिना कोई ज़रूरत नहीं है तेरी मुझे। इस तरह से आप दोनों एक दूसरे को दिखा रहे हो, जो कि गलत है, क्योंकि दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह रहे हो। आपको लग रहा है कि डेफिनेटली आपके पार्टनर की ज़िंदगी में कोई और है, नेगेटिव थॉट्स बहुत ज़्यादा है। आपके पार्टनर भी आपके कैरेक्टर को लेके जैसे कि डाउट कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा रूड देख रहे हैं, इस तरह की एनर्जी से इनको कि लग रहा है आप उनकी तरफ अब देखना भी नहीं चाहते, तो मतलब फिर आप किसकी ओर देख रहे हो? ये इस तरह से मतलब नेगेटिव थॉट्स आपको लेके बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। यहाँ पे जैसे कि ब्लैक बिल्ली है ये, जो कि नेगेटिव थॉट्स और जैसे कि ब्लैक मैजिक को भी शो करती है, नेगेटिविटी को शो करती है, किसी की बुरी नज़र को शो करती है। कुछ गलत है इस वक्त, जो कि आपके पार्टनर को लग रहा है कि आपका माइंड किसी और ने डाइवर्ट कर लिया है। और आपको तो अच्छे से पता है कि इनके दिमाग में डेफिनेटली किसी ने कुछ गलत सलत आपके बारे में बोला है, या तो इनके घर वालों ने, जो भी थर्ड पार्टीज है, उन्होंने आपको लेके कुछ नेगेटिविटी इनके माइंड में डाली है। ये तो आपको अच्छे से पता है, आपके पार्टनर भी आपको लेके कुछ ऐसा ही सोच रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे या आपकी दोनों की म्यूचुअल एनर्जीज होती है। ये बॉटम है इसलिए जो कि दोनों इसी तरह से सोच रहे हो, या आपकी फीलिंग्स है इस वक्त की। तो यस, आप तो दिल से इस रिश्ते में शादी करना चाहते हो, उनसे बात करना चाहते हो, खुद होके उनको बताना चाहते हो कि आप उनसे कितना प्यार करते हो। किंग ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे जो कि ट्रू जेन्युइन लव को शो करता है। आपके जो भी पार्टनर है strongly Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn के हो सकते हैं। नंबर यहाँ पे 10 9 10 10 10 10 आपको एंजल नंबर दिख रहा होगा, 9 1 1 1 1 1 आपको एंजल नंबर दिख रहा होगा। और आपके इमोशंस इस वक्त आपके पार्टनर के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, दिल कर रहा है खुद के ऑफर करने का, बात करने का। लेकिन जो कि जब जब आप इस तरह से सोचते हो ना कि क्या मैं बात करूँ, क्या मैं एफर्ट्स डालूँ, तो जो आपके साथ धोखा हुआ है, आपके साथ इनजस्टिस हुआ है, वो आपको याद आ जाता है। आप भगवान से जैसे कि उम्मीद कर रहे हो, भगवान मुझे जस्टिस चाहिए, चाहे जो हो जाए, मैंने बहुत ज़्यादा इंतज़ार किया है और भी मैं इंतज़ार कर रही हूँ, आज भी मैं इंतज़ार कर रही हूँ, मुझे जस्टिस चाहिए। आप भगवान से जैसे कि जस्टिस की उम्मीद कर रहे हो, प्रे कर रहे हो बहुत ज़्यादा दिल से, दिल बहुत कर रहा है बात करने का, लेकिन नहीं करोगे, अपने आप को प्रोटेक्ट करोगे। पहले इमोशंस में फंस चुके हो, तो अब फिर से इमोशंस में फंसना नहीं है। आप बहुत सारे सवाल अपने पार्टनर से पूछना चाहते हो कि आखिर उन्होंने आपके साथ ऐसा क्यों किया, आपके प्यार का इस तरह से गलत, मतलब आपके प्यार का फ़ायदा क्यों उठाया गया, आपके इमोशंस का फ़ायदा क्यों उठाया गया, क्यों आपके साथ इतना चीट किया गया, धोखा दिया गया। आप बहुत सारे सवाल उनसे पूछना चाहते हो, इसीलिए आज दिल करता है। फिर भी आज आप, हो सकता है कि आप इनके लिए बहुत ज़्यादा रोते हो, अभी भी आपके आंखों में आंसू हो प्यार को याद करके, इनके प्यार को, इनके केयर को याद करके, लेकिन नहीं, अब जो कि झुकना नहीं है, पहले तो उसका एक्शन आना है, मैं तो उसे इग्नोर ही करूँगी। अगर इसको आना है तो आए, अगर आता है तो मैं ऑफ़र स्वीकार करूँगी, लेकिन मैं खुद होके बात नहीं करूँगी। आप इस तरह के एनर्जीज में हो। यस, अगर ये आते हैं तो आप इनका ऑफ़र स्वीकार ज़रूर करोगे, क्योंकि आप उनसे जैसे कि शादी करना चाहते हो, एंड तक उनके साथ रहना चाहते हो। इनकी ये आने जाने, ऑन ऑफ सिचुएशन, आज बात करना कल नहीं करना, आज बात करना 10 दिन तक ब्लॉक करके रखना, ये इस तरह के एनर्जी से आप थक चुके हो। बहुत ज़्यादा इंसल्ट करी जाती है, बेइज्जती करी जाती है, छोटी छोटी बातों पे बहुत कुछ गलत सलत बोला जाता है और आपके कैरेक्टर के ऊपर बहुत ज़्यादा बोला जाता है। तो ये बातें सुन सुन के भी आप बहुत ज़्यादा थक चुके हो। तो अब जो कि आपको ये सब नहीं चाहिए, इस तरह के एनर्जीज में अपने आप को बचाते हुए दिखाई दे रहे हो और इसी वजह से जानबूझ के इग्नोर कर रहे हो। इस तरह की आपके इस वक्त की फीलिंग्स है। आपके पार्टनर की फीलिंग्स की अगर बात करूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे सिक्स ऑफ हैंड्स का कार्ड है। इन्होंने कुछ अचीव कर लिया होगा, कुछ सक्सेस, किसी चीज़ में इनको फ़ायदा हुआ है जो कि वो आपको बताना चाहते हैं। गुड न्यूज़ है यहाँ पे।
यस, ये इनके दिल में जो फीलिंग्स है आपके लिए प्यार वाली, वो इस वक्त नहीं बताएंगे, वो हाइड कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा दिल कर रहा है इनका इस वक्त आपसे बात करने का, लेकिन नहीं करेंगे। कुछ गुड न्यूज़ है इनके, अगर ये जॉब करते हैं तो कुछ उनका प्रमोशन हो गया है, इनका कुछ फाइनेंस से फ़ायदा हो गया है, इनकी मतलब कुछ तो भी सडनली इनकी ज़िंदगी में अच्छा हुआ है, जो इनको लग रहा है कि काश आपको बताता तो कितना अच्छा होता, या आपको कुछ बताना चाहते हैं जो सुन के आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। इस तरह के एनर्जीज हैं, लेकिन नहीं, फीलिंग्स बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रांग बन चुके हैं अपने हार्ट पे। आप दोनों ने ही, जैसे कि आप भी अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हो और ये भी अपनी फीलिंग्स हाइड कर रहे हैं, इसलिए बॉटम में आया है इग्नोरेंस। ये भी नहीं बताना चाहते, इनके पास बहुत कुछ है आपको बताने के लिए जो शायद आपने अभी तक मतलब 100 में से आपको सिर्फ 20% ही पता है, 80% आपसे छुपा हुआ है। हिडन सीक्रेट से जब तक आपको पता नहीं चलेंगे तब तक जो कि आपका गुस्सा जो है, इग्नोरेंस जो है, ख़त्म नहीं होगा। या आपके पार्टनर को अच्छे से पता है और जब ये बताएंगे तो आप इजीली इनके साथ रिश्ते में चले भी जाओगे, ये भी इनको अच्छे से पता है। लेकिन अगर करंट की बात करूँ तो आपसे इस वक्त आप कुछ भी नहीं कहना चाहते, सिर्फ देख रहे हैं आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। कंप्लीट नज़र, कंप्लीट फोकस आपके लाइफ पर ही है, आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट है। और आप देखो यहाँ पे queen of wands, king of wands, दोनों के एनर्जीज है, दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट हो और दोनों ही अपने अपने किंगडम को प्रोटेक्ट कर रहे हो। आप भी अब अपने अपने फैमिली की ओर ध्यान देने लगे हो, अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करने लगे हो, पहले उनके बारे में सोचने लगे हो और बाद में जैसे कि इनके बारे में सेम ये भी फॉलो कर रहे हैं। लेकिन पैशन आप दोनों का एक दूसरे के लिए है। इनको लग रहा है कि आपकी ज़िंदगी में कोई थर्ड पार्टी है। फोर ऑफ सोर्ड्स है यहाँ पे, इनके अलावा किसी और के साथ रिश्ते में जा चुके हो, जो कि वो जो भी थर्ड पर्सन है वो थर्ड पर्सन कब निकलेगा आपकी लाइफ से, इस बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। उसको निकलवाने के लिए मतलब कि भगवान को प्रे कर रहे हैं कि भगवान हमारे रिश्ते में जो भी थर्ड पार्टी आई है, या इनकी तरफ से आई है या आपकी तरफ से आई है, लेकिन इसको निकलवा दो, मैं नहीं सह सकता, बहुत ज़्यादा बहुत टाइम हो चुका है। आप दोनों जैसे कि एक दूसरे से मिले नहीं हो, वो जैसे कि मिलना चाहते हैं, अगर आप इनसे शादी करना चाहते हो या आपसे शादी भी करना चाहते हैं। बस ये इस तरह से प्रे कर रहे हैं कि इनको ये कभी भी सुनने को ना मिले, क्योंकि अभी तक ये इनका डाउट है जो कि इनको क्लियर नहीं हुआ है कि आपकी ज़िंदगी में सच में कोई है। लेकिन इनको स्ट्रांगली फीलिंग्स आ रही है, इनका दिल इनको बता रहा है कि आपका जो बिहेवियर है करंट में, वो बिहेवियर एक ऐसा पर्सन का है जिसकी ज़िंदगी में कोई होता है, थर्ड पार्टी रोमांटिक होती है। इस तरह का बिहेवियर आपसे इनको फील हो रहा है, इसी वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। ये पर्सन रात रात भर सोते नहीं हैं, मतलब कि दिन रात जागते हैं सोर्स की एनर्जीज में, मतलब दिन भर टॉर्चर, रात भर टॉर्चर, परेशान। और जैसे कि अगर काम पे जाते तो वहाँ पे भी टॉर्चर, तकलीफ बहुत ज़्यादा है, अपनी ज़िंदगी से बहुत थक चुके हैं ये पर्सन। इस तरह की इनकी फीलिंग्स है इस वक्त की। तो हम देखते हैं इनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है। यस, एस ऑफ कप्स का कार्ड है, डेफिनेटली आपको अपने इमोशंस बताएंगे।
इनके इमोशंस फ्यूचर में बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। इनको जब तक कि ये क्लियर नहीं होता कि आपकी ज़िंदगी में कोई नया पर्सन है कि नहीं है, तब तक ये ज़रा सा वेट करेंगे। जैसे कि आपको स्टॉक बहुत करते हैं, आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है इन बातों पे बहुत ध्यान रहता है, तो इनको एक बार क्लियर हो जाएगा कि नहीं आपकी ज़िंदगी में कोई और नहीं है, तब ये आपको ऑफ़र करेंगे। एस ऑफ कप्स, इमोशंस इनके फ्यूचर में आपके लिए बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। लेकिन यस, अगर आपकी ज़िंदगी में सच में कोई थर्ड पर्सन है अभी इस वक्त, क्योंकि इनको ऐसा लग रहा है, जो कि दिल के इंट्यूशंस इंसान के ज़्यादातर कभी गलत नहीं बताते, तो अगर आप किसी और के साथ बातचीत कर रहे हो, किसी और के साथ रिश्ते में आगे बढ़ चुके हो, तो फिर इनका एक्शन आप मैनिफेस्ट कर ही नहीं सकते, फिर नहीं आएगा इनका एक्शन आपको, क्योंकि क्या होगा, आप कंफ्यूज हो दो दो लोगों के बीच। अगर ऐसा कुछ है तो एक्शन आप भूल जाओ। अगर आप सिर्फ इनका इंतज़ार कर रहे हो तो इनका जो भी कन्फ्यूजन है आपको लेके कि आप किसी और के साथ जा चुके हो, वो कन्फ्यूजन बहुत जल्दी दूर होने वाला है और ये आपको अपने प्यार का कप ऑफर करने वाले, खुद सामने से आप उम्मीद कर रहे हो ना आपसे बात करें, तो ये खुद आपसे बात करेंगे फ्यूचर में, ठीक है। इनका और आपका फ्यूचर का है इस रिश्ते का। यस, फ्यूचर में भी कंफ्यूज रहने वाले हैं, आप इनको कंफ्यूज करोगे फ्यूचर में। ये जो एनर्जीज है ना, जो इनके दिल के इंट्यूशंस इनको बता रहे हैं, ये कन्फ्यूजन में ही है। ये नियर फ्यूचर है आपके इस रिश्ते का। इनका कन्फ्यूजन जब तक नहीं हटता है तब तक ये आपके लिए एक्शन नहीं लेने वाले हैं, जैसे कि मैंने आपको बोला है। तो कंफ्यूज मत रहो, पहले तो खुद अच्छे से रहो। अगर लॉयल नहीं हो तो लॉयल हो जाओ। ये मत सोचो कि ये थर्ड पार्टी लेके आया था तो अब मैं भी थर्ड पार्टी लेके आऊँगी। अगर ऐसा कुछ रहेगा तो फिर कैसे रिश्ता स्टार्ट होगा, राइट? क्योंकि कनेक्शन, हम एनर्जेटिकली कनेक्ट होते हैं, आपके जो भी थॉट्स होते हैं वो इनको फील होते हैं, इसलिए एक्शन नहीं लिया जाता। एक बार इनको ये पता चल जाए, एक बार इनको ये फील होने लगे कि आप इनके लिए लॉयल हो, तो इनकी तरफ से एक्शन आएगा। अब आप ऐसे नहीं बोल सकते कि ये तो खुद थर्ड पार्टी में चला गया है, किसी और से शादी कर ली है और मुझसे लॉयल रहने की उम्मीद कर रहा है। तो यही है, ये यही चाहते हैं। अगर आप इनसे रिश्ता चाहते हो तो आपको ऐसा ही करना होगा, नहीं तो फिर क्यों इनका इंतज़ार करना, राइट? यहाँ पे जैसे कि यूनिवर्स का गाइडेंस है, आपको लग रहा है कि मैंने इस रिश्ते में बहुत कुछ किया है, बहुत ज़्यादा अनकंडीशनल लव भी दिया, कुछ कभी इससे चाहा नहीं, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डाले, हमेशा झुका, हमेशा इसकी बात मानी, इसके कंडीशंस पर ही हमेशा चली, लेकिन मिला मुझे कुछ भी नहीं। आप जैसे कि कुछ भी नहीं मिला, इस वजह से बहुत ज़्यादा सैड एनर्जीज में हो, तो यूनिवर्स आपको बता रहे हैं कि क्यों सैड रहना, कोई ज़रूरत नहीं है। जो किया है आपने, अनकंडीशनल लव था, आपका प्यार था, आपसे गया है लेकिन हमेशा के लिए नहीं गया है, वो लौट कर आप ही के पास आने वाला है। आपका कुछ भी स्वार्थ नहीं था। तो अगर आप इनसे कुछ चाहते ही नहीं हो इनके अलावा, जो इनको पता है को इनकी सबसे ज़्यादा वैल्यू आपको है, तो आप ही के पास लौटेंगे। आपको सब्र करना है, इस तरह की एनर्जीज है, ठीक है, इस वक्त। तो यस, यही है रीडिंग आप दोनों के इस वक्त की फीलिंग्स एक दूसरे के लिए। अगर रीडिंग रेजोनेट है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर पर्सनल रीडिंग करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।